नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में दोस्तों, आप सभी को बता दे बेटा, बधाई हो तुम्हारा, आखिर वह दिन आ गया, जिसका बेशक आशे इंतजार था। तुम्हें कल से तुम्हारे जीवन काल में जो होने वाला है, सुनकर घर और परिवार खुशी से नाचेंगे। जी हाँ, दोस्तों, कल से आप सभी का एक नया जीवन शुरू होने वाला है, और ये जीवन बिलकुल ही वैसा होगा, जैसे आपने सोचा था। जी हाँ दोस्तों और इसके पीछे की सच्चाई सुनकर आप सभी के होश उड़ जाएंगे बस आप आज के इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा जो बात बताने वाले हैं 100% सत्य है और ये होकर रहेंगे वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी की सभी सच्चे भक्त वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जै माता दी तीन बार लिखिए और यकीन मानिये आने वाले 24 घंटे के अंदर माता रानी आपको एक बड़ी खुश खबरी देगी तो जरूर ही लिखिएगा दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप यह बात जानते हो लेकिन अंधेर नहीं है भगवान जब भी देते हैं छप पर फाड़ कर देते हैं कुछ ऐसा ही घटना कल से आप सभी की जिन्दगी में शुरू होने वाले हैं प्रंतु कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है इसी प्रकार कल से आपको एक अच्छी जिन्दगी शुरू करनी चाहिए के लिए कुछ महत्वपूर्ण उपाय को करना चाहिए आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे तीन चीज़ के बारे में बताने वाले उसने आपको अब अपने साथ में रखना है और दोस्तों देखेंगे कि कल से आप सभी का जीवन वैसा होगा जिसे आप चाहेंगे पूरा दुनिया आपके कदम में जुक जाएंगे आज के इस वीडियो में हम जिन तीन चीज़ों के बारे में आपको बता नहीं जा रही है यदि आपने इन चीज़ों को अच्छी तरह से समझ लिया और इनका उपयोग जान लिया तो पूरी दुनिया आपके आगे जुक जाएगी आप रातों रात लखपती करोडपती बन जाएंगे और आप किस सत्र भी आपके सामने हथियार डाल देंगे इसका कारण ये है कि इन तीन चीज़ों में नकारात्मक शक्तियों को काटने की गजब की शक्ती होती है साथ ही साथ यह तीन चीज़ें ऐसी हैं जो काम धंधा व्यापार में आपकी उन्नत ही कराएंगे रुपए पैसे को आपकी और चुमबक की तरह आकरशित करेगी साथ ही साथ समाज में दुनिया में आपके मान सम्मान को भी बढ़ाई कि यह दोस्त हो तो आपने यह वीडियो यदि पूरा देख लिया तो आपको कुछ ऐसा अद्भुत घ्यान प्राप्त होगा ऐसी बातों के बारे में पता चलेगा जिनको जानने के बाद आपका जीवन ही पूर्ण रूप से बदल जाएगा हम इस बात की गारंटी देते हैं दोस्तों अब एक बात हम आपको बता दें और आपको भी यह बात माननी पड़ेगी कि इस संसार में बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिनके बारे में हर इनसान को पता नहीं होता है और जिसको इन गुपत बातों के बारे में पता चल जाता है वहीं का उप्योग करके अचानक से कई सारे फाइद लाब अपने जीवन में जोड लेता है और तरक्की कर जाता है दोस्तों याद रखना इस संसार में तरक्की करने के दो रास्ते होते हैं एक तो वह है जो हमारे खुद के पूरवज हमें कुछ सिखा दें कुछ बता दें और हम तरक्की कर लें और धीरे धीरे अपने जीवन को आसान बना ले सफलता की सीड़ियों पर चड़ जाए लेकिन यह तरीका बहुत कम ही काम करता है अन्यथा हर एक करोडपती इंसान की आुलाद करोडपती की हुआ करे हर एक कलेक्टर का बेटा कलेक्टर ही हुआ करे तो दोस्तों जिहान है और सुविधाएं हैं वे दूसरी पीड़ी तक बहुत कम ही पहुँच पाती हैं और यदि धन समपत्ती भी दूसरी पीड़ी तक पहुँच जाए तो उसे पीड़ी संभाल नहीं पाती है बरबाद चला ही जाता है तो दूसरा तरीका यह है कि आप स्वयम ही अपने भाग्य के विधाता बन जाए और मेहनत तो सभी करते हैं, आप भी करते हैं, लेकिन कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसी गुप्त बातें, आप अपने जीवन में आजमाएं जो दूसरे नहीं कर रहे हैं और फिर आप फर्क देख उसी मेहनत का आपको कई गुना अधिक परिणाम प्राप्त होगा, आपकी तरक्की इतनी अधिक होगी कि दूसरे सिर्फ देखते रह जाएंगे, आप से जलेंगे, लेकिन आपका कुछ बिगाड नहीं पाएंगे जी हाँ, दोस्तों तो आज के वीडियो का विशय बेहद ही रोचक है और बहुत ही अद्भुत ग्यान से भरा हुआ है, वीडियो का ग्यारा भाग आपको रोमांचित करेगा और बहुत ही महत्वपून ग्यान देगा जैसा अब तक आपको प्राप्त नहीं हुआ है, हम इस माता का सीधा प्रेम और आशीरवाद है, आपको प्राप्त होगा तो दोस्तों हम आपको बता दें कि आप अपने जीवन में काम तो कर ही रहे हैं, हर एक काम आप कर ही रहे हैं, व्यापार काम, धंधे नौकरी अपने घर, परिवार को संभालना वगैरह वगैरह तू क्यों तरकीब हैं, जिन्हें आजमाते चले, तो आपको इन सब कारियों के परिणाम बहुत अधिक प्राप्त होंगे। इसका प्रमाण ये है कि आपने सत्य नारायन की कथा तो सुनी ही होगी। उस कथा में आपने एक प्रसंग अवश्य सुना होगा, जिसमें की एक गरीब लकडियां बेच कर बेचारा बड़ी मुश्किल से ही अपना जीवन यापन कर पाता है तो अब वह भगवान की कथा कैसे करा पाएगा। तू भगवान ने उसे स्वपन में आकर यह कहा कि कल तू लकडियां बेचना और तुझे इतना धन मिल जाएगा ना केवल तू अपन लकडियां काटकर सामान ने प्रक्रिया के दौरान ही अपने लकडियों को बाजार में बेचने के लिए गया तो उसे इतना धनलाब हो गया कि उसने बड़े आराम से भगवान की कथा कराने के लिए जो सामगरी थी बाजार से खरीद ली थोड़ा बहुत भोजन आदी दोस्तों जब सकारात्मक उर्जा हमारे साथ होती है और नकारात्मक उर्जा हमसे दूर हो जाती है तो हम काम तो वही करते हैं उसी मेहनत का उसी तपस्या का हमें फल बहुत अधिक प्राप्त होने लगता है और इसी को लोग तरक्की करना चाहते हैं जी हाँ दोस्तों, तो अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि कौन सी है, आपको अपने जीवन में जोड़ना है, उन्ही कारियों में जो आप कर रहे हैं कुछ आपको अलग नहीं करना है, बस उन कारियों के साथ इन चीजों को जोड़ना है कि वह को आजमाना है और परंतर आपको साफ साफ महसूस होगा। अब ध्यान से सुनिए। सबसे पहला काम कि आप जब भी घर से बाहर निकले दोस्तों, हम जो भी चीजें आपको बताएंगे, वह घर से बाहर निकलने के लिए ही बताएंगे। क्योंकि घर में रहकर तो आप सुरक्षित हैं और घर में रहकर आप अनुपालन नहीं कर रहे हैं। दुनिया से संघर्ष नहीं कर रहे हैं। किसी और से आपको किसी भी प्रकार का वार्तालाप नहीं करना है। पर आए इंसान की बात कर रहा हूँ। मैं तू घर से बाहर निकलते समय ही आपको अतिति संगर्ष करना होता है और धनुपारजन के लिए आपको तरह तरह की क्रिया कलाब करनी पड़ती है तो उसी समय आपको दैविये शक्तियों की बहुत अधिक आवश्यक्ता रहती है जो ध्यान से सुनिये कि आप जब भी घर से बाहर निकले तो आपको अपने मुख में पान के पत्ते का एक टुकड़ा और एक इलायची हरी इलायची हमेशा अपने मुह में रख कर निकले जिन दोस्तों जब भी आप घर से बाहर निकले तो आप बस मुह में थोड़ा सा पान का पत्ता तोड़ कर रख लें और इलायची रख लें और उसे धीरे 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 काफी समय तक अपने मुख्य में रख के रहें जब तक कि आप अपने दैनिक कार्य में रमना जाएं तब तक उसे अपने मुख्य में रखी रहे उन्हें तुरंत जमा कर चुके नहीं उसे निकल जाए दोस्तों आपको हम बताएं आश्चर्य की बात ये है कि इस तरकीब के बारे में लोगों को पता ही नहीं ये बहुत ही कारगर तक की है दोस्तों सबसे पहला कार्य की ये दैविये शक्तियों को आपकी ओरा करशित करता है ये दोस्तों जैसे ही आप ये कार्य करके निकलेंगे आप देखेंगे कि आपका आत्म विश्वास बढ़ जाएगा आपके बात करने के तौर तरीके में परिवर्दन आने लगेगा लोग आपसे अधिक से अधिक प्रभावित होने लगेंगे और यही तो आपको चाहिए अपने कार्यस्थल पर की लोग आपसे प्रभावित रहे आपकी हमेशा प्रशंसा करते रहे आपके कार्य की हमेशा तारीफ करते रहें तभी तो आपको सम्मान प्राप्त होगा तभी तो आपको धन प्राप्त होगा तो अब यह तो ठीक है आपको क्या प्रयोग करके घर से बाहर निकल अब हम आपको बताते हैं आप अपना पर्सों तो रखते ही होंगे, अपनी जेब में अब आपके पर्स में रखने के लिए एक धन की पोटली बनाते हैं, काफी प्रचलित है और वास्तु शास्त्र में इसे काफी विस्तार के साथ बतलाया गया है। ये दोस्त वैसे तो वास्तु शास्त्र घर के उपर ही कार्य करता है, लेकिन ये व्यक्ति के उपर भी कार्य करता है और कुछ ऐसी तरकीब आपको बताता है, जैसी आप धन को अपनी और चुम्बक की तरह आकर्शित करेगी। यानि कि जो पैसा आपने किसी को दिया भी, तो वह कई गुना बन कर आपके पास वापस आएगा। आपके यहां तो फिजूल खर्ची हो ही नहीं सकती है, आप ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाएंगे। मुझे दोस्ती से धन की पोटली कहा जाता है, और इसे हमेशा आपको अपने पर्स में रखना है, और यदि आप फर्स्ट नहीं रखते हैं, तो इससे हमेशा आपको अपने बाएं तरफ की जेब में रखना है। तो अब ध्यान से सुनें कि कौन सी है वह चीज है जो आपके लिए धन की पोटली का कार्य करेंगे और माता लक्ष्मी को आपकी ओरा कर्शित करेंगे और दोस्तों को ध्यान से सुनिये कि कौन सी सामगरी कितनी मात्रा में चाहिए और किस प्रकार इनका प्रयोग करना है। इस विधी को आप अच्छी तरह से समझ लीजिए तो दोस्तों सबसे पहले आपको चाहिए शादी का एक सिक्का छोटे आकार का सिक्का चलेगा दूसरा कि जब भी आप उस सिक्के का प्रयोग करेंगे यानि कि जैसे ही हम बताएंगे कि इस पोटली को कैसे बनाना है तो सबसे पहले उस सिक्के पर आपको थोड़ी सी हल्दी लगा देनी है ये माता लक्षमी को बेहत प्रिय है तो अब तो ये सिक्का हो गया और हल्दी हो गई दूसरा इलाइची का एक जोड़ा इलाइची हाथी होनी चाहिए सूची इलाइची नहीं होनी चाहिए दोस्तों तीसरा शमी पत्र बहुत ही आवश्चक है शमी पत्र चौथा ग्यारा चावल के दाने और चावल के दानों पर भी हल्दी लगी होनी चाहिए अब इतनी सामगरी आपको लेनी है मात्रा हमने आपको बता दी है अब इसे आपको एक कागज पर लपेटना है कागज सफेद रंग का कागज लेंगे और उस कागज पर आप लाल रंग की पेंट से छे बार बार श्री श्री लिखेंगे दोस्तों यानि कि जो माता लक्षमी का सूचक है, छे बार आपको लिखना होगा। छे जो नमबर है वह माता लक्षमी का नमबर है, तो आपको छे बार श्री लिखना है। अब पूरी सामगरियों को आपको लपेट लेना है। आपको लपेटने के लिए उसी कागज का प्रयोग करना है जिस पर कि आपने छह बार सही लिखा हुआ है ध्यान से सुनना, दोस्त बहुत ही कारगर उपाय है आप बस इसे करके देखें और दूसरे ही दिन से आप इसके परिणाम देखें आपके बिगडे हुए काम भी बढ़ने लगेंगे और पैसा तो आपकी और भागा भागा आएगा दोस्तों अब आपने उसी कागज में जिसमें की आपने छह बार श्री लिखा था उसी कागज में आपने इस सामगरी को लपेट लेना है अब इसके बाद आपको इसे लाल रंग के कपड़े में लपेटना है और लाल रंग के कपड़े पर आपको लाल रंग का ही धागा कलावा जो भी कुछ है उसे आपको लपेट लेना है साथ बार आपको इसे लपेटना है धागे से बस यह कि धन की पोटली तैयार है अब आपको क्या करना है ये प्रक्रिया पहली बार जवाब करेंगे तो शुक्रवार के दिन ही करें और इसे माता के सामने चरणों में रख देती हो दोस्तो आपके पूजा घर में माता लक्ष्मी की जो तस्वीर होगी जो फोटो होगी आपको इसे रात्री भर के लिए माता के चरणों में रख दिया है और अगले दिन जब आप घर से बाहर निकले तो चुपचाप से अपने भाई तरफ की जेब में यानि की शिर्ट की जै हो या पेंट कीजिए को बाएं तरफ कीजिए मैं आपको सिर्र रख कर निकलना है यदि आप पढ़ सकते हैं तो आप इसे पर्स में भी रख सकते हैं या दोस्तों आप देखें की तैसी आपके जीवन में छमतकार होनी शुरू हो जाती है उर्जा में परिवर्तित होने लगेंगे और आपके बिगडे हुए काम भी बनने लगेंगे अब दोस्तों ये जो छोटे छोटे उपाए हैं जो हम आपको बता रहे हैं उपाए इतने छोटे हैं नहीं लेकिन जितनी आसानी से हम आपको बता देते हैं आपको सुनने में ये छोटे मोटे उपाय ही लगते होंगे लेकिन अब यकीन मानिए कि कई वास्तु एक्सपर्ट और जियोतिशाचार्य उपायों को करने के लिए भी लोगों से तरह तरह के रुपए की मांग करते हैं और लोग हंसते हुए रुपए देवी देते हैं और जब रुपए दे देते हैं तब यही उपाय उन्हें भारी और बड़े उपाय लगने लगते हैं यही तो विचार धारा है तो उसको तो हम आपसे यह इसलिए कह रहे हैं कि आप अपनी आस्था और विश्वास बना कर रखें उसे बिलकुल भी नीचे ना आने दें आप देखेंगे कि आपका भाग्य आपके हाथों ही निर्मित हो जाएगा बदल जाएगा अब दोस्तों विचार करने वाली बात यह है कि यह सामगरी चलेगी कब तक क्योंकि समय के साथ साथ सामगरी पुरानी होने लगेगी दूशित भी हो जाएगी तो आपको साथ दिन तक ही इस सामगरी का उप्योग करना है उसके बाद आप इस सामगरी को चांदी का सिक्का आप निकाल लें और उसे गंगा जल में धूल है और वह शुद्ध हो जाएगा स्वच्च हो जाएगा बाकी की सामगरी को आप किसी पौधे की जड़ में डाल सकते हैं या फिर बहते हुए जल में भी प्रभावित कर सकते हैं किसी भी طرح से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और उन्हें अगले शुक्रवार को, यानि शुक्रवार से दूसरे शुक्रवार तक यह सामगरी चली गई और अगले शुक्रवार को आप उन्हें नई सामगरी से धन की पोटली तैयार कर सकते हैं यह बहुत ही कारगर है, आप एक बार इसे करके अवश्य देखिए ऐसा ही कुछ मिलता जुलता उपाय हमने धन की पोटली के विशय में भी आपको बताया था जो कि घर की तिजोरी के लिए था लेकिन उसमें सामग्री अधिक थी और उसको बनाने की तरकीब लगभग ऐसी ही थी मिलती जुलती थी लेकिन सामग्री बढ़ जाती है उसमें इसका कारण ये है कि जो तिजोरी है वहां आप पंकच संचय करते हैं तो वहां सामगरी यानि वहां उर्जा को केंदरित करने की बहुत अधिक आवश्यक्ता होती है ज्यादा से ज्यादा मातरा में उर्जा एकाग्र हो केंदरित हो तो आपका धन बचा रहेगा और बढ़ता रहेगा इसलिए उसकी सामगरी थोड़ी सी से अलग रही है लेकिन दैनिक सामगरी है जिसे आप चाहे तो रोज भी बदल सकते हैं और चाहे तो साथ दिन में एक बार भी बदल सकते हैं और कुछ छोटी छोटी सी बातें और भी बताएंगे दोस्त फिर हम आपको तीसरा प्रयोग बताएंगे जब भी आप घर से बाहर निकले तो थोड़ा सा इत्र अवश्य लगा कर निकला करें ये दोस्तों और इत्र लगाने के लिए आप वैसे तो कहीं भी लगा लें कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन आपकी शरीर में एक शुक्र परवत होता है उस शुक्र परवत पर आप इतना अवश्य लगाया करिये आप देखेंगे कि धन लक्ष्मी वैभव आपकी ओर दोड़ा चला आएगा तो ये शुक्र परवत कहां होता है अब इत्र तो आपके घर में होगा ही उसे तो आपको बताने की आवश्यक्ता नहीं है नहीं है तो आप बाजार से खरीदना है कोई भी अच्छी सुगंध वाला इत्र सस्ता सा ही आ जाता है अब उस शुक्र परवत कहां है तो आपकी जो हथेली है उसमें जो अंगूठा है उस अंगूठे की जड़ में यानि कि उस अंगूठे के निचले भाग में जो उभरा हुआ हथेली का हिस्सा होता है अंगूठे के नीचे का उबला हुआ हथेली का हिस्सा जो होता है उसे शुक्र परवत कहा जाता है शुक्र परवत को सक्रिय करने की विधी भी हमने आपको पिछले एक वीडियो में बताई थी आपको वह विधी जरूर आजमानी चाहिए इससे भी आपके जीवन में सुविधाएं बढ़ेंगी, संगर्ष कम होने लगेगा शुक्र जो है वह धन वैभव का आग्रह है आपके जीवन में एश्वर य सुख सुविधाएं जोडने का काम करता है तो आपको इसको सक्री करना बहुत जरूरी है फिलहाल हम आपको बता देंगे जब भी आप घर से बाहर निकले तो अपनी हथेली के इस हिस्से में थोड़ा सा इत्र लगा कर हल्की सी मसाज अवश्य कर लिया करें दोनों हाथों के सुख परवतों को आपको एक दूसरे के उपर रख कर मसाज करनी है इत्र लगा ले और मसाज कर ले हल्की सी थोड़ी सी करनी है आपको एक आद मिनट के लिए और फिर आप घर से बाहर निकले देखेंगे आपकी आपका दिन बन जाएगा, छमतकार हो जाएगा जैसा आपने सोचा नहीं था वैसा आपके साथ होने लगेगा अब कभी कभी ऐसा भी सुनने को मिलता है कि आपने जैसे ही तरक्की प्राप्त करनी शुरू कर दी वैसे ही किसी की नजर लग गई आपकी बुराई पहली नकारात्मक्ता तू नजर से ही आती है अब नजर कोई जान बूज कर दे या अंजाने में भी दे दे नजर जरूरी नहीं कि कोई जान बूज कर ही आपका बुरा करना चाहता है तो नजर लगेगी आपको बुरा नहीं करना चाहता बस उसके मन में भावनाएं उठी और आपको नजर लग जाएगी ये दोस्तों अब उससे आपको कैसे बचना है तो उसके लिए उपाए जो हम आपको अपने कई वीडियो में बता चुके हैं इस बार भी बता देते हैं कि आपको लॉंग का एक जोड़ा हमेशा अपनी जेब में रखकर ही घर से बाहर निकलना है दे दो तो आपको यह मान कर ही चलना है कि आज आपको नजर लगेगी चाहे आपके काम को लगे कि आपके व्यापार को लगेगी आपके काम धंडे नहीं तो आपके जो आप वाहन चलाते हैं गाड़ी चलाते हैं या फिर से आपको ही लग जाएगी तो फिर उस नजर से आपको बचना बहुत आवश्यक है यदि आप वही नकाराथमकूर्जा अपने घर में लिए गए तो वह नकाराथमकूर्जा आपके घर में कई तरह के विद्वन्स मचा सकती है और भी कई बड़ी प्रचंड नकारात्म कूर्जा को आकरशित कर सकती है यह दोस्त और उसे छोड़ दो लॉंग का एक जोड़ा आपको अपनी जेब में रख कर निकलना है जब भी आप घर से बाहर निकले एक लोगों का जोड़ा अपनी जेब में रख ले हमने आपसे पहले ही कहा था कि समझदार लोग लड़की में आजमाती है प्रयोग करते हैं काम तो एक जैसे ही होते हैं लेकिन फायदे अलग-अलग होते हैं तो आपको भी अब यही करना है लोगों का एक जोड़ा अपनी जेब में रख कर बाहर निकले और जब आप बाहर से अपने घर में प्रवेश करेंगे शाम के समय अपना काम खत्म करके फिर आपको घर से बाहर जाना नहीं है तो आपको वह गांव का जोड़ा घर के बाहर घुसने से पहले ही आपको अपनी पीठ की तरफ फेंक देना है पीछे मुड़े बिना पीछे देखे बिना आपको अपनी पीठ की तरफ फेंक देना है और सीधे अपने घर में प्रवेश कर जाना है आप किसी को बिना दिखाई दिये कर सकते हैं आप फिर ऐसे ही लोगों को जोड सकते हैं किसी को पता नहीं चलेगा नहीं तो लोग सोचेंगे कि पता नहीं आप क्या कर रहे हैं और आप देखेंगे कि आपके घर से नकारातमकता गायब होने लगेगी और आपको नजर तो किसी भी कीमत पर लगेगी ही नहीं आप याद रखें कि बड़ी से बड़ी ओद्योग धंधे व्यापार तक ठप हो जाती है सिर्फ नजर लगने की वजह से और बड़ी से बड़ी सफलताएं भी धूल में मिल जाती है मिट्टी में मिल जाती है बस एक छोटी सी नजर की वजह से क्योंकि नजर लगते समय जरूर छोटी होती है लेकिन यह फिर कई तरह की नकारात्मक उरजा को अपनी और आकरशित करने लगती है क्योंकि जैसी उरजा होगी वैसे ही अन्य युवाओं को आकरशित करेगी तो एक नकारात्मक उर्जा कई प्रकार की नकारात्मक उर्जा को आकरशित करती है और फिर धीरे धीरे विनाश लीला शुरू हो जाती है तो आपको शुरुआत ही होने नहीं देनी है और फिर आप देखेंगे कि कोई भी नकारात्मक उर्जा आपके जीवन में होगी की नहीं तो, अब ये तो थी सामान्यसी बात है जो आपको अपने जीवन में आजमानी है, अब बताते हैं, वहीं तीसरी बात इसे एक कोड कहते हैं, जी हाँ, दोस्तों, अंक शास्त्र का एक बहुत ही खूब सूरत अंग है, अब तक हमने आपको किसी भी वीडियो में बताया नहीं, पहली बार बताने जा रहे हैं और इस अंक को आपको कैसे प्रयोग करना है, यह भी विधी हम आपको बताने जा रहे हैं, तो अब ध्यान से सुनिए, बहुत ही आवश्यक कोड है, दोस्तों, इसे अंग्रेजी में कोड ओम्फ वेल्थ कहा जाता है, यानि दौलत का अंक कहा जाता है, जिसके पास यह कोड होता है, उसके पास चाहिवा कितना ही कोशिश करें, अपनी उन्नती को रोकने क्यों न लगे, लेकिन उसके पास माता लक्षमी अवश्य आएगी, क अपको क्या करना है, एक सफेद रंग का कागज लेना है, चौकोर कागज लेना है, आपको छोटा सा, और उस कागज पर हरिजन की पेन से आपको यह अंक लिख देना है, अंक आपके मुबायल की स्क्रीन पर भी आपको दिखाई देगा, और आप ध्यान से सुने, हम बोल बस आपको यह अंक लिख लेना है और इस कागस को रिकॉर्ड में उड़ना है दोस्तों आप देखेंगे यह कागस आपको कुछ इस प्रकार से मुढ़ना है कि इसका एक ट्राइंगल बनेगा कौन बनेगा तीन कोना वाला आपको इस कागस को अपनी जेब में रखना है अपने पर्स में रखना है जैसी आप धन की पोटली को अपने पर्स या चीन में रखेंगे वैसे ही आपको इस कोट को भी अपनी जेब में रखना है जब भी आप घर से बाहर निकले उस समय आपको यह अपनी जेब में रखना है और आप देखेंगे कि पैसा चुमबक की तरह आपकी औरा करशित होगा आप चाहे भले ही दिल्चस्पी ले या ना ले लेकिन आपको फाइदा होगा आपके पैसे का काम चुटकियों में बजाया करेगा तो रुके हुए काम आपके बनने लगेंगे और आपकी तरक्की होने लगेगी वैसे तो बताने के लिए बहुत सारी बाते हैं जीवन को पूरी तरह से बदलने के लिए एक पूरा क्रम होता है एक नियम होता है, पूरे संसकार होते हैं, जिन्हें आजमाना पड़ता है, फिर बदलाव आते हैं, लेकिन इसके लिए वीडियो बहुत अधिक लंबी हो जाएगी, दोस्तों वैसे ही बहुत सारे हमारे जो सप्लाई डिवर्स है, वर्क कम्प्लीट करते रहते हैं, कि आपकी हर एक बात आपको विस्तार से बताने की कोशिश करते हैं, शायद इसी वजह से हमारे वीडियो थोड़े लंबे हो जा, घर के साथ देखेंगे तो आपको बहुत अध्भुत घ्यान प्राप्त होगा, जैसा कभी कहीं किसी ने आपको दिया नहीं होगा, और बहुत सारे लो पर केवल हम ही लेकर आते हैं, इस बात का हमें पूर्ण विश्वास है, तो अब आपको इन बातों को अपने जीवन में आ जाना है, फिर आपके जीवन में क्या परिवर्तन आए? इसके विशे में आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं, लेकिन हम आपको एक बात अंत मे जाते जाते और बता दें, जो आपके जीवन का सबसे बड़ा मूल मंत्र है, और बदलाव की प्रक्रिया यहीं से शुरू होगी, और वह ये है कि आपकी राशे के जातक जितने धार्मिक होंगे, आध्यात्मिक होंगे, और सत्य की राह पर चलेंगे, उतनी ही ज्यादा तर सर एक ही है कि धार्मिक रहना है, आध्यात्मिक रहना है, सत्य की राह पर चलना है, गलत कार्य करके पैसे कमाने की बिलकुल भी कोशिश नहीं करनी है, और सबसे बड़ी बात है कि शुद्ध शाकाहारी भोजन ग्रहन करना है, साथ स्वाइन पर पूजन लेना है, तामसिक भोजन नहीं लेना है, अन्यता आपको क्रोध बहुत आएगा और आपके बनते हुए काम बिगड़ती चली जाएगी, अपनी सेहत का खयाल रखें, व्यायाम अवश्य करें, योग प्राणायाम से जुड़े, अध्यात्म से जुड़े, ताकि आपको कहीं भी जीवन में र गेड़ सारी बधाईयां ली है, यदि कोई प्रशन उठता है, तो आप कमेंट करें, हम आपके कॉमेंट का निश्चित तोर पर जवाब देंगे, इस बात का हम वादा करते हैं, आप से इसी के साथ साथ वीडियो को विराम देते हैं, कमेंट में पूरे भक्ति भाव के जय श्री हनुमान, जय माता लक्षमी अवश्य लिखें, महाबली हनुमान जी और महालक्षमी की पूर्ण कृपा भरपूर कृपा आपको, रात होगी आशिरवाद आपको प्राप्त होगा, आपका उद्दार होगा, मिलते हैं अगले ज्यानवर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद, जय माता की